ओम श्यांती, 6 दिसंबर 2023 के इश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, तुम बच्चों पर फिर से माया का पढ़ गया है, इसलिए मैं तुमको सच्ची गीता सुना कर, अर्थात राजयोग सिखा कर, राजाओं का राजा बनाने आया हूँ, यहां हर एक आत्म का पार्ट अपना अपना है, सब एक समा नहीं हो सकते, यह बात तुम्हें औरों को भी समझानी है, परंतु अच्छी रिती वही समझा सकते हैं, जिनकी बुद्धी की लाइन बिलकुल क्लियर हो, इसके लिए तुम्हें पहले देही अभिमान बनना है, कल्प पहले जो पढ़ाई में तीखे थे, ड्रामा नुसार वही अब निकलेंगे, यहां कोई ठगी आदी चलना सके, फिर बाबा ने कहा, जैसे सर्वशक्तिमान बाप सब को पावन बनाने में प्रबल है, ऐसे माया भी पावन को पतित बनाने में प्रबल है, इस पता ना हो, माया इस सची कमाई में घाटा डाल दे, तुम अभी प्रैक्टिकल में इश्वरिये संतान बने हो, स्वियम परमात्म तुम आत्माओं को पढ़ाते हैं, यह स्मृती सदा रहनी चाहिए, नंबर वन दुश्मन है काम, तुम्हें ग्रस्त में रहते, इस पर जीत पाने की प्रतिग्या करनी है, भल माया के तुफान तो आएंगे, परन्तु तुम्हें इन में डरना नहीं है, हर एक को अपनी वृती देखनी है, कि कहीं करमेंद्रियों से कोई विकर्म तो नहीं होता, लास्ट में बाबा ने कहा, भविश्य 21 जनमों के लिए वर्सा लेना है, तो शरीर छोड़ने से पहले अपना सब कुछ इन्शोर कर देना है, साथ साथ सर्विस भी जरूर करनी है, ऐसा ना हो, जो जमा किया है, वो यहीं खाकर खत्म कर लो, और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से, मुडली का सार, मीठे बच्चे, मैं तुम्हें फिर से राजयोग सिखला कर राजाओं का राजा बनाता हूँ, इस फिर से शब्द में ही सारा चक्र समाया हुआ है, प्रश्न, बाप भी प्रबल है, तो माया भी, दोनों की प्रबलता क्या है, उत्तर, बाप तुम्हें पति से पावन बनाते, पावन बनाने में बाप प्रबल है, इसलिए बाप को पतित पावन सर्वशक्ति मान कहा जाता है, माया फिर पतित बनाने में प्रबल है, सच्ची कमाई में ग्रहेचारी ऐसे बैठती है, जो फायदे के बदले घाटा हो जाता है, विकारों के पीछे माया तवाई बना देती है इसलिए बाबा कहते बच्चे देही अभिमानी बनने का पुरुशार्थ करो गीत हमें उन राहों पर चलना है जहां गिरना और संभलना है ओम शांती तुम बच्चों को किन राहों पर चलना है जरूर राहा बताने बना होगा मनुष्य रोंग राश्ते पर चलते हैं तब तो दुखी होते हैं अभी कितने दुखी हैं क्योंकि उनकी मत पर नहीं चलते सब उल्टी मत पर चलते आये हैं जब से उल्टी मत देने वाले रावन का राज्य शुरू हुआ है बाब समझाते हैं, तुम्ही समय रावन की मत पर हो, तब हरेक का ऐसा बुरा हाल हुआ है, सब अपने को पतित कहते भी हैं, गांधी बापुजी भी कहते थे पतित पावन आएं, गोया हम पतित हैं, प्रन्तु कोई भी समझ से नहीं कि हम पतित कैसे बने हैं, चाहते हैं भारत में राम राज्य हो, परंतु कौन बनाएगा गीता में बापने सब बातें समझाई है परंतु गीता के भगवान कही नाम उल्टा लगा दिया है बाप समझाते हैं तुमने क्या कर दिया है क्राइस्ट के बाइबल में पोप का नाम डाल दें तो कितना नुकसान हो जाए यह भी ड्रामा है बाप बड़े से बड़ी भूल समझाते हैं यह आदी मध्यांत का ज्यान गीता में है बाप समझाते हैं मैं तुमको फिर से राजाओं का राजा बनाता हूं तुमने 84 जनम कैसे लिए यह तुम नहीं जानते हो हम बताते हैं यह कोई भी शास्त्र में नहीं है शास्त्र तो अनेक हैं भिन-भिन मते हैं गीता मना गीता जिसने गीता गाई है उसने ही राए दी है कहते हैं मैं तुमको राजयोग सिखाने फिर से आया हूं तुम पर माया का पड़्चाया पड़ गया है अभी फिर से मैं आया हूँ गीता में भी कहते हैं हे भगवान फिर से गीता सुनाने आओ अर्थात फिर से गीता की नौलेज सो गीता में ही यह बात है कि आसुरी स्रिष्टी का विनाश और दैवी स्रिष्टी की सापना फिर से होती है फिर जरूर कहेंगे गुरु नानक फिर से आएगा अपने समय पर चित्र भी दिखाते हैं शुरिक्रेशन भी फिर से वही मोर मुकुट वाला होगा तो यह सब राज गीता में है परंतु भगवान को बदल दिया है हम ऐसे नहीं कहते कि गीता को नहीं मानते परंतु उसमें जो यह उल्टा नाम मनुष्यों ने डाल दिया है उसको बाप आ करके सीधा करके समझाते हैं यह भी समझाते हैं हर एक आत्मा में अपना अपना पार्ट नुन्धा हुआ है सब एक समा नहीं हो सकते जैसे मनुष्य माना मनुष्य वैसे आत्मा माना आत्मा परंतु हर एक आत्मा में अपना पार्ट भरा हुआ है यह बातें समझाने वला बड़ा बुद्धिवान चाहिए बाप जानते हैं कौन समझा सकते हैं कौन सर्विस में समझदार हैं किसकी लाइन क्लियर हैं देही अभीमानी रहते हैं सब तो परिपूर्ण देही अभीमानी नहीं बने हैं यह तो अंत में रिजल्ट होगी इम्तिहान के दिन जब नजदीक होते हैं तो मालूम पढ़ जाता है कौन-कौन पास होगे तीचर्स भी समझ सकते हैं और बच्चे भी समझ से हैं कि यह सबसे तीखा है वहाँ तो ठगी आदी भी हो सकती है यहाँ तो यह बात हो न सके यह तो ड्रामा में नूंध है कल्प पहले वाले ही निकलेंगे हमें पता चलता है सर्विस की रफ्तार से इस सच्ची कमाई में घाटा और लाब ग्रह चारी आदी आती हैं चलते चलते टांग तूट पड़ती हैं गंधर भी विवा करने बाद फिर माया एकदम तवाई बना देती हैं माया भी बड़ी प्रबल है बाबा प्रबल है पावन बनाने में इसलिए उनको सर्विशक्तिमान पतित पावन कहा जाता है और फिर माया प्रबल है पतित बनाने में सत्यूग में तो माया होती नहीं, वो है ही वाइसलेस वर्ड, अभी है एकदम विश्यस वर्ड, कितनी जबर्दस्त प्रबलता है। दिन और रात आधा आधा होता है, ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात, फिर भी सत्यूग को लाखों वर्ष, कलियूग को कितने वर्ष दे देते हैं, अभी बाप समझाते हैं। कि हम राजयोग सीख, राजाओं का राजा बनेंगे। वो गीता पाठशालाईं तो अनेक हैं, परन्तु कोई राजयोग सीख, राजाओं का राजा वरानी बन नहीं सकते हैं। कोई भी एम उब्जेक्ट राजाई पाने की नहीं है। यहां तो कहते हो, हम बेहद के बाप से भविश्य सुख की राजाई पाने के लिए पढ़ते हैं। पहले पहले तो अल्फ पर समझाना है, गीता पर ही सारा मदार है, मनुष्यों को कैसे पता पड़े, सुरिष्टी चक्र कैसे फिरता है, हम कहां से आए हैं, फिर कहां जाना हैं, कोई को पता नहीं है। कोन देश से आया, कोन देश है जाना। गीत भी है ना, सिर्फ तोते मुआफिक गाते रहते हैं। बुद्धी जो आत्मा में हैं, वह नहीं जानती, कि हम जिसको हे परमपिता परमात्मा कहते हैं, वह कौन हैं। उनको न देख सकते हैं, न जान सकते हैं, आत्मा का तो फर्ज है न, बाप को जानना, देखना, अभी तुम समझ गए हो, हम आत्मा हैं, परम पिता परमात्मा बाप हमको पढ़ाते हैं, बुद्धी कहती है, बाप आकर पढ़ाते हैं, जैसे किसकी आत्मा को बुलाते हैं, तो तो समझ से है न, उनकी आत्मा आई है, तो तुम समझ से हो हम आत्मा हैं, हमारा वह बाप है, बाप से जरूर वर्सा मिलना चाहिए, हम दुखी क्यों हुए हैं, मनुष्य तो कह देते, बाप ही सुख दुख देने वाला है, भगवान को गाली देते रहते हैं, वह हैं आसुरी संतान जैसे कल्प पहले कहा है वैसे कहते हैं तुम अभी प्रैक्टिकल में इश्वरिय संतान बने हो आगे तुम आसुरी आुलाद थे अब बाप कहते हैं निरंतर मुझे याद करो किसको भी यह दो अक्षर समझाना बहुत सहज है तुम भगवान के बच्चे हो भगवान ने स्वर्ग रचा अब नर्क बना है फिर स्वर्ग बाप ही रचेंगे बाप हमको राजयोग सिखला रहे हैं स्वर्ग की सापना कर रहे हैं अच्छा शिव को नहीं जानते हो प्रजापिता ब्रह्मा को भी रचने वाला वह बाप है तो जरूर बाप ब्रह्मा दवारा ही सिखाएंगे अभी शुद्रवर्ण है हम ब्रह्मन से देवता शत्रिय बनेंगे नहीं तो विराट रूप क्यों बनाया है चित्र ठीक है परन्तु समझ नहीं सकते शुद्रों को ब्रह्मन कौन बनायेंगे जरूर प्रजापिता ब्रह्मा चाहिए उनको कैसे अडोप्ट किया जैसे तुम कहते हो यह मेरी श्री है उनको मेरी कैसे बनाया अडोप्ट किया कहते हैं मुझे भी मात पिता कहते हो मैं बाप्तु हूँ मेरी कहां से लाओं तो इन में प्रवेश कर इनका नाम ब्रह्मा रखता हूं इस्त्री अडोप्ट की जाती है जैसे लौकिक बाप इस्त्री को अडोप्ट कर कुख वन्शावली रश्ते हैं बाबा ने फिर इन में प्रवेश कर इनको अडोप्ट कर इनके मुख दवारा मुख वन्शावली बनाई है तुम कहते हो हम ब्राह्मन ब्राह्मनिया है जरूर इनका ही नाम ब्रह्मा है ब्रह्मा किसका बच्चा? शुबाबा का इनको किसने अडोप्ट किया है? बेहद के बापने द्रिष्टान्त बड़ा अच्छा है परन्तु जिसकी बुद्धी में बैठा होगा वेह समझा सकेंगे बुद्धी में नहीं होगा तो उनको समझाने आएगा ही नहीं लौकिक और पार लौकिक बाप तो है ना वेह भी इस्त्री को अडोप्ट कर मेरी कहते हैं ये फिर इन में प्रवेश कर अडोप्ट करते हैं खुद कहते हैं मुझ निराकार को इनका आधार लेना पड़ता है तो नाम भी बदली करता हूँ एक ही टाइम कितनों के नाम रखे नाम की लिस्ट भी तुम्हारे पास होनी चाहिए प्रदर्शनी में नाम की लिस्ट भी दिखानी चाहिए बाबा ने कैसे एक ही समय नाम रखे बाबा ने हमको अपना बनाया तो नाम बदलाया उनको भ्रिगूर इशी कहते हैं जन्म पत्री तो भगवान के पास ही है, वंडर्फुल नाम है, अब सभी तो है नहीं, कोई तो आश्रेवत भागनती हो गए, आज हैं, कल हैं नहीं, नंबर वन दुश्मन है काम, यह काम विकार बहुत तंग करता है, उस पर जीत पानी है, ग्रस्त व्यवार में इकठे रहकर उन पर जीत पानी है, यह है प्रतिग्या, अपनी वृती देखनी है, करमेंद्रियों से विकर्म नहीं करना है, तुफान तो सब को आते हैं, इसमें डरना नहीं है, बाबा से बहुत बच्चे पूछते हैं, यह धंदा करे वो नहीं करे, बाबा लिखते हैं, मैं कोई तुम हम से क्यों पूछते हो मैं तो राज योग सिखाता हूं रुद्र यग्य भी गाया हुआ है श्री कृष्ण यग्य नहीं बाप कहते हैं लक्ष्मि नारेण में यह स्रिष्टी चक्र का ग्यान ही नहीं अगर यह मालूम हो कि सोलह कला से फिर चोधा कला बनना है तो उसी समय ही राजाई का नशा उड़ जाए वहां तो है ही सदगती सदगती दाता तो एक है वही आकर युकती बताते हैं दूसरा कोई बतला न सके पहले पहले यह बात उठाओ कि किसने कहा है का महाशत्रू है यह भी गाते हैं विश्यस वर्ड और वाइसलेस वर्ड भारत में ही राव यह कहते हैं कि अनादी है, सत्युग में भी था, फिर तो सब जगे दुखी दुख होगा, फिर स्वर्ग कैसे कहेंगे, यह बातें समझानी है, हर एक की रफ्तार अपनी है, पता लग जाता है कौन अच्छी रफ्तार वला है, संपूर्ण तो कोई बने नहीं है, बाकी हाँ, स पतोर जो तमो तो होते ही है, बुद्धी हरे की अलग अलग है, जो श्रीमत पर नहीं चलते हैं, वे हैं तमो प्रधान बुद्धी, अपने को इंशोर नहीं करेंगे, तो भविष्य 21 जनमों के लिए कैसे मिलेगा, मरना तो है ही, तो क्यों न इंशोर कर देना चाहिए, सब कुछ उनका है, तो परवरिश भी वेह करेंगे, भल कोई सब कुछ देते हैं, परंतु सर्विस नहीं करते, जो दिया वो खाते रहते हैं, तो बाकी जमा क्या होगा, कुछ भी नहीं, सर्विस का सबूत चाहिए, देखा जाता है कौन पंडे बन आते हैं, नए बीके भी फ्रीन दी जाती है, यह नौलेज सो बड़ी सहज है, वानप्रस्त अवस्था वालों को जाकर समझाओ, वानप्रस्त अवस्था कब होती हैं, बाप ही गाइड बन सब को ले जाएंगे, तुम जानते हो बाप ही कालों का काल है, हम तो खुशी से बाप के साथ इकठा जाना चाहते हैं, पहले पहले तो मुख्य बात यह उठाओ, गीता का भगवान कौन है, जिसने रचना रची, लक्ष्मि नारेन को राजियो किसने सिखाया, उनकी राजधानी सापन हो रही है, और कोई राजधानी सापन करने आते नहीं, बाप ही राजधानी सापन करने आते हैं सब पतितों को पावन बनाते हैं यह है विश्यस वर्ड वो है वाइसलेस वर्ड दोनों में नंबरवार मर्तबे हैं जो श्रीमत पर चलने वाले होंगे उनकी बुद्धी में ही यह बातें बैट सकती है अच्छा, मीठे मीठे सिकील अधे बच्चों प्रती मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धार्ना के लिए मुख्य सार बुद्धी की लाइन सदा क्लियर रहे इसके लिए देही अभिमानी रहना है सच्ची कमाई में माया किसी प्रकार से घाटा न डाल दे यह संभाल करनी है करमेंद्रियों से कोई भी विकर्म नहीं करना है इंशोर करने के बाद सर्विस भी जरूर करनी है वर्दान माया को दुश्मन के बजाए पाठ पढ़ाने वाली सहयोगी समझ एक रस रहने वाले माया जीत भव माया को दुश्मन के बजाए पाठ पढ़ाने वाली सहयोगी समझ एक रस रहने वाले माया जीत भव माया आती है आपको पाठ पढ़ाने के लिए इसले घबराओ नहीं पाठ पढ़लू कभी सेहन शेलता का पाठ कभी शांत स्वरू बनने का पाठ पक्का कराने के लिए ही माया आती है इसलिए माया को दुश्मन के बजाए अपना सहीयोगी समझो तो घबराहट में हार नहीं खाएंगे पाठ पक्का करके अंगद के समान अचल बन जाएंगे कभी भी कमजोर बन माया का अहवान नहीं करो तो वह विदाई ले लेगी स्लोगन हर संकल्प में दृड़ता की महानता हो तो सफलता मिलती रहेगी अच्छा अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यानमोती ये एक बहुत संसकारिता पूर्ण विडियो है जरूर देखें कोई भी मिस ना करें